Hello everyone, AAA Bright Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम फिर से himachal gk का जो इम्पोर्टेंट पेपर हुआ था HP D.EL.ED वाला, इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे पूरा का पूरा, और इसके साथ जो जो मिसलेनियस बनता है हमारे पास उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। I hope आपने पहली वाली वीडियोस देखी होंगी, वहाँ पे एक्सप्लेनेशन की गई है। और एक बड़ी अच्छी बात है कि क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। सबसे अच्छी बात यह है क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। अगर आप एमसीक्यू करेंगे, अगर आप पुरानी वाली सीरीज़ को कॉन्टिन्यूटी में देखते आ रहे हैं तो आप अगली वाली से भी कनेक्ट कर पाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं सारे क्वेश्चंस क्या हैं आपके पास यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आपके पास पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या नाम आता है कि which one of the follow which one is sorry which one is the biggest natural lake in Himachal Pradesh. ठीक है, ऑप्शन क्या है आपके पास यहाँ पे? रेवालसर, रेवालसर के बाद है रेणुका, रेणुका के बाद है गोविंद सागर और डल लेक। हम जब भी आपको hp gk कराते हैं, हम आपको ये चीज़ क्लियर करते हैं कि लेक्स से हर बारी पेपर में क्वेश्चन रहता है, एक अद्धा क्वेश्चन हर बारी, कई बारी तो लाहौल स्पीति वगैरह वगैरह की लेक्स आपसे पूछ लेता है। ठीक है, तो टफ पे मतलब लेक्स वाला टॉपिक आपको करके ही जाना होता है बहुत अच्छे तरीके से। ठीक है, अब देखते हैं इसके साथ क्या क्या चीज़ें जुड़ सकती हैं, वो बात कर लेते हैं। ठीक है, देखिए कहता है यहाँ पे ऑप्शंस क्या क्या है हमारे पास, रेवालसर, रेणुका, गोविंद सागर और डल। अब थोड़ी थोड़ी इनके बारे में बात कर लेते हैं और देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है। जब आप डल की बात करते हैं तो डल कहाँ पर आ जाती है भाई? तो डल लेक आती है आपके पास कहाँ पे? धर्मशाला में। डल लेक कहाँ पर आती है हमारे पास? तो हमें याद रखना है कहाँ पर आती है, ये आती है हमारे पास धर्मशाला में। और इसी डल लेक को हम भागसू नाग भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? भागसू नाग लेक के नाम से भी इसे हम जानते हैं। तो एक क्वेश्चन आपके पास ये क्लियर हो गया, ठीक है, कि जब हम बात करते हैं डल लेक की तो कहाँ पर आती है? धर्मशाला में। और कौन और किस नाम से जानते हैं इसको हम? तो आपको याद रखना है भागसू नाग लेक, भागसू नाग लेक के नाम से भी इसको हम जानते हैं। अगली आती है आपके पास गोविंद सागर। आप सबको बताएं कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर करती है गोविंद सागर? बिलासपुर। ध्यान रखना है आपने, कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर करती है? बिलासपुर। और जब आप बिलासपुर की मतलब जब आप डल लेक की बात करते हैं, सॉरी डल नहीं, आई एम सो सॉरी, जब आप बात करते हैं गोविंद सागर की तो ये अपने हमारे पास लार्जेस्ट, ध्यान रखना है, आर्टिफिशियल लेक है। आर्टिफिशियल बोलने का मतलब हो गया जिसे हमने क्रिएट कराया। तो कौन सी झील आती है हमारे पास? ये आर्टिफिशियल लेक आती है, आपको ध्यान रखना है। और इसी लेक को, इसी लेक को, लेक को बोलने का मतलब हो गया, इसी गोविंद सागर लेक के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक स्टेटमेंट भी दिया था, अगर आप सबको पता हो तो वो स्टेटमेंट क्या था? अ टेम्पल ऑफ, ठीक है, a temple of new surgent India, new surgent इंडिया, ठीक है, याद रखना है आपने, रिसर्जेंट इंडिया, न्यू सर्जेंट नहीं होगा, रिसर्जेंट होगा, सॉरी, ठीक है, रिसर्जेंट इंडिया, ये आपने यहाँ पर क्लियर रखना है, ठीक है। तो बोला गया था कि जो आधुनिक भारत है, जो मॉडर्न भारत है, उसकी नींव बनेंगे क्या हमारे पास, ये लेक्स बनेंगी, तो आपको याद रखना है। सेकंड आती है आपके पास रेणुका, और रेणुका ही इसका करेक्ट आंसर बनता है, आपको याद रखना है। इसी रेणुका झील में नवंबर के महीने में क्या सेलिब्रेट किया जाता है, तो आपको याद रखना है नवंबर में यहाँ पे क्या मनाया जाता है, एक फेयर मनाया जाता है। दूसरा क्वेश्चन आपको साथ में यहाँ पे क्या याद रखना पड़ेगा कि रेणुका एक वेटलैंड भी है, ध्यान रखेंगे आप, और इसी के साथ वेटलैंड के साथ साथ ये हमारे पास एक रामसर कन्वेंशन या रामसर साइट भी है, ये भी आपको यहाँ पर क्लियर रखना है। किसके बारे में, तो आपको क्लियर रखना है रेणुका के बारे में। जब आप रेणुका की बात करते हैं, इट इज एसोसिएटेड विद, तो आपको याद रखना है लॉर्ड परशुराम। किसके साथ एसोसिएटेड है, परशुराम के साथ। और किसके साथ एसोसिएटेड है, रेणुका, जो कि उनकी माता थी, उनके साथ एसोसिएटेड है। क्लियर हो गया आपके पास एक और क्वेश्चन। और इसके अलावा आप और क्या क्वेश्चन देख सकते हैं, इसका शेप कैसा है, तो इसका शेप है like a sleeping women. Shape कैसा है इसका, लाइक अ स्लीपिंग वुमेन, हमें यहाँ पर क्लियर रखना है, ठीक है। और उसके बाद कौन सी लेक आती है आपके पास यहाँ पे, रेवालसर। और रेवालसर की जब भी आप बात करते हैं, मैं ये मिटा दे मिटा देती हूँ, आई थिंक आपने इसके बारे में लिख ही लिया होगा इसको, और इसके बारे में आगे बात करते हुए और आगे चलते हैं, ठीक है। देखिए अब अगली कौन सी आती है आपके पास यहाँ पे, रेवालसर। रेवालसर जानी जाती है किसके लिए, तो आपको याद रखना है रेवालसर जानी जाती है किसके लिए, फ्लोटिंग आइलैंड्स के लिए। तो आपको ध्यान रखना है रेवालसर किसके लिए जानी जाती है, तो रेवालसर जानी जाती है फ्लोटिंग आइलैंड्स के लिए, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप। और कौन से डिस्ट्रिक्ट में आती है, तो आप सबको पता है कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर करती है, ये मंडी डिस्ट्रिक्ट को कवर करती है। कौन सी वाली लेक हमारे पास, रेवालसर। तो आंसर क्या था हमारे पास, सबसे बिगेस्ट नेचुरल लेक हिमाचल प्रदेश की कौन सी है, तो हमें क्या टिक करना था, रेणुका, ध्यान रखेंगे आप। और इसका शेप कैसा है, तो आप याद रखेंगे shape like a sleeping woman. नवंबर के महीने पे यहाँ पर मेला आ, होता है। ये एक वेटलैंड भी है और एक रामसर साइट भी है, और किसके साथ एसोसिएटेड है, लॉर्ड परशुराम और उनकी माता। माता का नाम क्या आता है आपके पास, रेणुका। माता के नाम, माता का नाम क्या आता है आपके पास, रेणुका, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन हो गया, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला आता है where is Indar Kila national park located. अगर आपने पिछली वीडियोस देखी हैं तो मैंने आपको वहाँ पे डिटेल में नेशनल पार्क्स के बारे में बताया था और वहाँ भी आपके पास क्लियर करा था कि कौन-कौन से नेशनल पार्क हमारे पास हैं। तो हमारे हिमाचल प्रदेश में टोटल कितने नेशनल पार्क हैं आपको ध्यान रखना है पाँच। उसमें से एक कौन सा हो गया आपके पास, इंदर किला, ध्यान रखेंगे आप। और ऑप्शंस क्या क्या है, कहाँ पर है ये वाला, तो कुल्लू, चंबा, कांगड़ा, मंडी। तो इसका आंसर तो वैसे कुल्लू ही है, आपके सामने वहाँ लिखा भी हुआ है।
इंदर किला की जब आप बात करते हैं तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर करता है? कुल्लू। और कब बना था? 2010। इसके अलावा एक और आ जाता है जिसका नाम आ जाता है आपके पास खीर गंगा, अगेन कुल्लू, अगेन 2010। तो आपको दो तो वैसे ही याद रह जाएंगे, इंदर किला और दूसरा कौन सा आ जाता है आपके पास? खीर गंगा। ये कहाँ पर आते हैं? कुल्लू में, ये आपको याद रखना है। उसके अलावा तीसरा आता है अपने पास सिंबलबाड़ा, आप सबने सुना होगा कौन सा वाला आता है? सिंबलबाड़ा। और इसी सिंबलबाड़ा को हम चौधरी <clears throat> Sherjung, ठीक है, शेरजंग के नाम से भी इनको हम इस नेशनल पार्क को हम जानते हैं। ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर करता है? तो आपको ध्यान रखना है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट कवर करता है। और ये भी कब बना है? तो ये भी 2010 का है। तो तीन नेशनल पार्क ऐसे हो गए हमारे पास जिनको नेशनल पार्क का स्टेटस कब दिया गया था, तो आपको याद रखना है आ, कब दिया गया था? 2010 में। उसके अलावा एक आता है आपके पास ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, आप सबको पता होगा एक कौन सा आता है? ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। और जब आप इस ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क की बात करते हैं, ये भी कहाँ पर आता है? तो आप क्या टिक करेंगे, ये भी कहाँ पर आता है? कुल्लू में। तो कुल्लू में कितने नेशनल पार्क हो गए हिमाचल प्रदेश के? तो आपको ध्यान रखना है तीन आ गए। कौन कौन से? एक आ गया आपके पास खीर गंगा, एक आ गया इंदर किला, एक आ गया ग्रेट हिमालयन। और ग्रेट हिमालयन वाला कब बना था? तो वन ट्रिपल नाइन में। ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करा चुकी हूँ पिछली किसी वीडियो पे, वहां पे भी नेशनल पार्क आए थे तो मैंने आपको सारे नेशनल पार्क कराए थे। और लास्ट आपको याद रखना है कौन सा आता है? पिन वैली। और जब आप पिन वैली की बात करते हैं, पिन वैली कहाँ पर आ जाएगा आपके पास? लाहौल और स्पीति पे आ जाएगा। और ये कब का है? तो ये 1987 का नेशनल पार्क है। कब बना था ये वाला? तो ये बना था हमारे पास 1987 पे। और यहीं पे स्नो लेपर्ड हो गया, ये सब चीज़ें यहीं पर मिलती हैं। और ये जो ग्रेट हिमालयन है ये किसके लिए जाना जाता है? तो मैं आपको बता चुकी हूँ पहले भी, ये किसके लिए जाना जाता है? वेस्टर्न ट्रैगोपैन के लिए जाना जाता है, जिसको हम जुजुराना कहते हैं। और पिन वैली वाला किसके लिए जाना जाता है? स्नो लेपर्ड, ठीक है। और अगर आपको पता हो तो ये दोनों ही हमारे हिमाचल प्रदेश का इंपॉर्टेंट सिंबल है, ठीक है। चलिए ये भी हो गया आपके पास एक और क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड आता है who gave the title of Pahadi Gandhi to Baba Kanshi Ram. अगर आप नोटिस करें तो ये क्वेश्चन हिमाचल प्रदेश के मॉडर्न सेक्शन से आया हुआ है। अगर आप नोटिस कर रहे हैं तो हिमाचल प्रदेश के मॉडर्न सेक्शन से आया हुआ है आपके पास कौन सा कि पहाड़ी गांधी किसे बोला गया है। तो ऑप्शन क्या क्या है आपके पास? सरदार पटेल। अब सरदार पटेल जब भी आप बोलेंगे बेटा, ठीक है, सरदार पटेल को सरदार की उपाधि कौन से सत्याग्रह में मिली थी? तो आपको ध्यान रखना है बरदोली सत्याग्रह। किसमें मिली थी? बरदोली सत्याग्रह 1928। तो ये तो आपको क्वेश्चन पेट है जो पेपरों में आ चुका है आपके पास। उसके अलावा महात्मा गांधी की जब आप बात करते हैं, इन्हीं को फादर ऑफ द नेशन बोला गया था।
और किसे, किसने बोला था इन्हें फादर ऑफ द नेशन? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने बोला था, आप सबको पता होगा। उसके बाद आता है सरोजिनी नायडू। जब आप सरोजिनी नायडू की बात करते हैं, इन्हीं को नाइटिंगल भी कहा जाता है, आप सबको पता होगा, इन्हें, इन्हें नाइटिंगल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। उसके अलावा इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन भी हेड करा था और ये फर्स्ट इंडियन वुमेन बनी थी। क्या बनी थी हमारे पास? ये फर्स्ट इंडियन वुमेन बनी थी। किस, किसको हेड करने के लिए, या first Indian women president of INC, ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। और इन्होंने कौन सा सेशन हेड करा था, तो आपको ध्यान रखना है कौन सा वाला करा था, कानपुर का, और कब का करा था, 1925 का, ये आपको यहाँ पर क्लियर रखना है। उसके बाद डी के ऑप्शन आपके पास यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू से एक पेट क्वेश्चन बनता आया है, वो कौन सा है, discovery of India. Discovery of India is written by, तो आप क्या टिक करेंगे, जवाहरलाल नेहरू। साथ ही मैंने अभी आपको एक क्वेश्चन और कराया पंडित जवाहरलाल नेहरू से कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ही टेम्पल्स, गोविंद सागर लेक के साथ क्या स्टेटमेंट दिया था कि a temple of new surgent India, ये मैंने आपको बता दिया अभी, ठीक है, a temple of resurgent India, ये आपको यहाँ पर क्लियर रखना है, ठीक है। उसके अलावा ये हो गया आपके पास डिस्कवरी ऑफ इंडिया। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं, अब यहाँ पर अपने क्वेश्चन पे आते हैं। अब हमने फैक्ट सीख लिए, अब हम देखते हैं क्वेश्चन क्या था। क्वेश्चन था कि पहाड़ी गांधी किसने किसको कहा था, ठीक है। तो पहाड़ी गांधी बाबा कांसीराम को किसने कहा था? तो पहला एक क्वेश्चन आपके पास बन गया कि बाबा कांसीराम को क्या कहा जाता है, पहाड़ी गांधी। और ऑप्शन क्या आता है आपके पास यहाँ पे, सरदार पटेल, महात्मा गांधी, सरोजिनी नायडू, जवाहरलाल नेहरू। तो इसका आंसर है जवाहरलाल नेहरू। तो जवाहरलाल नेहरू ने इन्हें क्या कहा था, तो आपको याद रखना है, इन्हें कहा था बाबा बाबा कांसीराम को कहा था पहाड़ी गांधी। और कौन सी वाली कॉन्फ्रेंस में कहा था, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इंक चेंज करके लिख देती हूँ, तो आपको याद रखना है गडरी वाला, ठीक है, गडरी वाला कॉन्फ्रेंस हुई थी, ध्यान रखेंगे आप। और गडरी वाला कॉन्फ्रेंस कब हुई थी ये, तो आपको याद रखना है 1937 में। और इस कॉन्फ्रेंस में जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा था, इनको पहाड़ी गांधी कहा था, किसको, बाबा कांसीराम को, ठीक है। क्लियर हो गया आपके पास ये वाला क्वेश्चन। उसके अलावा इन्हीं को, इन्हीं को सरोजनी नायडू ने कहा था पहाड़ा दा बुलबुल। क्या कहा था, पहाड़ा दा बुलबुल। बाबा कांसीराम को ही क्या कहा गया है, पहाड़ा दा बुलबुल कहा गया है। किसके द्वारा, सरोजिनी नायडू के द्वारा, ठीक है। बन गया एक और क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे। चलिए अगला आता है which is the floating lake in Himachal Pradesh, ठीक है। अगर आपने अभी मेरा क्वेश्चन ध्यान से सुना होगा तो मैंने आपको क्या कहा था कि लेक से पेपर में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, ध्यान देंगे आप यहाँ पे, ठीक है, ध्यान देंगे आप यहाँ पर। जब आप बात करते हैं किसकी लेक्स की बात करते हैं तो लेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास। और।
अलग मतलब बोलने का मतलब है लेक्स वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं इसके बारे में। कहता है यहाँ पे फ्लोटिंग किस किस को कहते हैं, महाराणा प्रताप आ गई आपके पास, उसके बाद डल लेक, प्रशर लेक और रेणुका लेक। रेणुका के साथ फैक्ट याद करिए, अभी हमने पढ़े थे। उसके अलावा हमने डल के बारे में पढ़े थे और महाराणा प्रताप जो है वो हमारे पास पोंग डैम आ जाता, पोंग लेक भी आ जाती है, तो पोंग लेक महाराणा प्रताप एक ही बात हो गई। और ये आर्टिफिशियल है, ध्यान रखना है, ठीक है, ये आर्टिफिशियल है। उसके अलावा प्राशर के बारे में हम थोड़ी देर में बात करते हैं। अब यहाँ पर बात आती है हमारे पास, हाँ प्राशर के बारे में ही हम यहाँ पर बात करेंगे क्योंकि सी ऑप्शन इसका आंसर है, ठीक है। देखिए प्राशर कहाँ पर आती है, तो आपको ध्यान रखना है कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर करती है ये, मंडी में। और मंडी में एक और मैंने अभी आपको फ्लोटिंग लेक बताई थी, वो फ्लोटिंग सॉरी फ्लोटिंग आइलैंड बताई थी मैंने आपको, वो कौन सा था, तो वो था रेवालसर, आपको ध्यान रखना है यहाँ पे, ठीक है। अब प्राशर लेक किसके साथ एसोसिएटेड, किसके साथ एसोसिएटेड है, तो आपको ध्यान रखना है सेज प्राशर के साथ एसोसिएटेड है, ठीक है। तो नाम के आ, मतलब लेक के नाम से आपको क्लियर हो जाएगा किसके साथ एसोसिएटेड है, सेज प्राशर के साथ ये एसोसिएटेड है। और ध्यान रखेंगे आप ये थ्री स्टोरेड थ्री स्टोरेड क्या आती है हमारे, या इसी पे इसी पे आपको ध्यान रखना है, तीन मंजिला तीन मंजिला, ठीक है, pagoda style pagoda style temple हमें देखने को मिलता है। कौन सा टेम्पल मिलता है यहाँ पे, तो आपको ध्यान रखना है, इसी लेक के पास की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। इसी पे तीन मंजिला पगोड़ा स्टाइल टेम्पल मिलता है हमें। और वो किसको डेडिकेटेड है, तो वो किसको डेडिकेटेड है, ऋषि पराशर को ही डेडिकेटेड है, ध्यान रखना है आपने। बनाया किसने था, तो यहाँ स्टेटमेंट चेंज हो जाएगी, बनाया किसने था, तो आपका आंसर क्या होगा, इसे बनाने वाला कौन था, तो आप याद रखेंगे राजा बाणसेन। कौन हुआ इसे बनाने वाला, बाणसेन। और जब भी आप बाणसेन की बात करते हैं, इन्होंने ही किसकी स्थापना करी है, तो इन्होंने Mandi as a princely state, ध्यान देंगे यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, Mandi as a princely state was established by, तो ध्यान देंगे आप किसने एस्टैब्लिश करी थी, तो याद रखेंगे आप बाणसेन ने एस्टैब्लिश करी थी, ठीक है। निकल गया एक और क्वेश्चन आपके पास। तो जब भी आप प्राशर लेक बोलेंगे कहां पर आ जाएगी, मंडी में ही, किसके साथ एसोसिएटेड है, सेज प्राशर के साथ। कितना मंजिला हमें यहाँ पर देख, कितना मंजिला मंदिर हमें देखने को मिलता है, तो याद रखेंगे आप आ, कितना मंजिला है, तीन मंजिला। किसने बनवाया था, बाणसेन ने। और बाणसेन कौन हुए, तो इनको हम founder of Mandi princely state भी कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जून के महीने पे ध्यान रखना, जून के महीने में एक मेला लगता है जिससे सरा नहौली या सरा नौली, देख लेना आप क्या नाम होता है इसका, सरा नौली फेयर के नाम से भी हम यहाँ पर जानते हैं, जैसे रेणुका के साथ भी अभी आपने ऊपर पढ़ा था, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन हो गया, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला आता है which district of Himachal Pradesh is Suketi fossil park is situated. तो ऑप्शंस क्या क्या है, किन्नौर, उसके बाद सिरमौर, चंबा और लाहौल स्पीति, ठीक है। देखिए बेटा, जब आप किसके बारे में बात करते हैं, जब आप जब आप इसके बारे में बात करते हैं सुकेती फॉसिल पार्क के बारे में, इसी को हम एक और नाम से जानते हैं, इसको हम शिवालिक फॉसिल पार्क भी कहते हैं। किस नाम से जानते हैं इसको हम?
शिवालिक फॉसिल पार्क के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसको नोटिफाई किया गया है नेशनल, ध्यान रखना है आपने, नेशनल जियो हेरिटेज, ध्यान रखेंगे आप किससे नवाजा गया है इसको, तो इसे नोटिफाई किया गया है किसके साथ, नेशनल जियो हेरिटेज, ध्यान रखेंगे मॉन्यूमेंट फॉसिल पार्क, क्या नाम देंगे, मॉन्यूमेंट फॉसिल पार्क के नाम से भी इसको जाना गया है, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है ये वाला। और कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर करता है ये, तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर करता है ये, तो आपको ध्यान रखना है कौन सा डिस्ट्रिक्ट आता है, सिरमौर डिस्ट्रिक्ट ये कवर करता है, ठीक है, क्लियर है, सीधा फैक्चुअल था आपके पास। अगला अगला क्वेश्चन आता है आपके पास यहाँ पे, which place is called the industrial city of Himachal Pradesh. Options क्या है, बद्दी सोलन, रामपुर शिमला आएगा बेटा ये वाला है ना, शिमला होगा। उसके बाद आता है गगरेट ऊना और जसूर कांगड़ा। देखिए बेटा एक आप सबने सुनी होगी, सोलन में एक वैली आती है, उस वैली का नाम है सिरसा वैली। क्या नाम है इसका, सिरसा वैली। और एक तो वो बाबा वाली की नहीं बात कर रही हूँ मैं, सिरसा वैली की बात कर रही हूँ। सिरसा वैली को ही industrial valley of Himachal Pradesh भी कहा जाता है। और कौन से डिस्ट्रिक्ट को कवर करती है ये, तो आपको ध्यान रखना है सोलन डिस्ट्रिक्ट को ये कवर करती है, ठीक है। इसमें और भी बहुत सारे एरियाज आ जाते हैं जिसमें नालागढ़, बद्दी, कुनिहार, कसौली, ये सारे एरियाज आ जाएंगे, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। अर्की वगैरह वगैरह सब इसमें आ जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है which place is called the winter capital of Himachal Pradesh, ठीक है। देखिए बेटा अब यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है और क्या क्या चीजें इससे बनने वाली हैं वो देख लेते हैं, ठीक है। पहले देखते हैं, हमारे पास दो कैपिटल्स हैं, एक कौन सी है शिमला है और एक कौन सी आती है हमारे पास धर्मशाला आती है। पहले हम शिमला के बारे में बात करते हैं क्योंकि आंसर हम सबको पता है, आंसर क्या आ जाएगा इसका, धर्मशाला आ जाएगा। चलिए शिमला के बारे में बात करते हैं तो आपको पहला ध्यान रखना है 1864 में ये किसकी कैपिटल बनी थी शिमला, तो शिमला कैपिटल बनी थी किसकी, ब्रिटिशर्स की, या फिर ब्रिटिशर्स ने अपनी समर कैपिटल किसे बनाया था, शिमला को बनाया था, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। 1871 के आसपास ये किसकी कैपिटल बनती है, तो ये कैपिटल बनती है किसकी, पंजाब की। तो शिमला किसकी कैपिटल बनती है, पंजाब की कैपिटल बनती है। उसके बाद एक नवंबर, ध्यान देंगे आप, एक नवंबर 1966 को इस शिमला को हिमाचल प्रदेश या शिमला टाउन को किस में ऐड किया गया था, इसे हिमाचल प्रदेश के अंदर ऐड किया गया था। और फिर इसी शिमला को हमने 1971 से, ध्यान देंगे आप यहाँ पे, 1971 से शिमला हमारी कैपिटल बनकर आया था, ठीक है। तो शिमला का तो हो गया आपके पास यहाँ पे, क्योंकि हमें स्टेटहुड भी कब मिलता है तो आप सबको पता है 1971 में हमें क्या मिला था, स्टेटहुड में मिला था। अब आते हैं वापस यहाँ पे, अब आता है हमारे पास क्वेश्चन कि हमारी विंटर कैपिटल कौन सी है, तो आप ध्यान रखेंगे कौन सी आती है हमारे पास, ध्यान रखेंगे आप धर्मशाला। और कब बनी है ये, तो आंसर क्या आ जाता है 19 जनवरी 2017। कब बनी है हमारे पास, 19 जनवरी 2017 को शिमला को, सॉरी धर्मशाला को हमने क्या बनाया था यहाँ पर, विंटर कैपिटल बनाया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, अगला, अच्छा आ, मैंने आपको ये पहले भी बताया हुआ है कि अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं, अगर आप समझ पा रहे हैं क्वेश्चंस को, तो मैं आपको पहले ही बता दूं, आप ये सारे कोर्सेज़ को अवेल कर सकते हैं बहुत ईजीली, जिसमें full full videos, full syllabus का आपको वीडियो में आ, मतलब फुल सिलेबस का आपको वीडियो मिल जाएगा, जिसमें जीके वगैरह वगैरह सारी की सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे आपको इंग्लिश मीडियम में, जिन्हें आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं, और ये आप कहाँ से परचेज़ कर सकते हैं, AAA Bright Academy से। और ऐप डाउनलोड, ऐप अवेलेबल है एंड्रॉयड में भी एज वेल एज आईफोन पे भी, ध्यान रखेंगे आप। और इससे पहले अगर आप चाहें तो आप डेमो भी देख सकते हैं, और डेमो से भी आपको बहुत मदद मिल सकती है, ठीक है। उसके अलावा आप कॉल कर सकते हैं, किस पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, किस पे, double nine double eight double four double two double zero पे, ठीक है। चलिए देखिए बेटा, अगर आप आ, आपको भी पता है हम तैयारी जब कर रहे होते हैं, अगर आप यही तैयारी यहाँ पर आके करेंगे तो उसका बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, और वही तैयारी अगर आप अपने घर से करेंगे तो बहुत थोड़ी थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है, ठीक है। टीचर का वन टू वन आपके सामने होना बहुत मैटर करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने पास, और इसके शायद I think दो ही क्वेश्चन रह गए हैं इस वाले पेपर के, अब फिर उसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। आते हैं, कहता है the sun temple of Himachal Pradesh is situated in which place. Options क्या क्या हैं, तो ऑप्शन है किल्लर, नाहन, नीरथ और हरिपुर, ठीक है। क्वेश्चन क्या है हमारे पास कि हमारे हिमाचल प्रदेश का जो सन टेम्पल है वो कहाँ पर है, तो आपका क्या आंसर आएगा यहाँ पे, आंसर देखिए नीरथ आ गया, इसका आंसर है नीरथ। कहाँ पर आता है ये, ध्यान रखेंगे आप, नीरथ कहाँ पर आता है हमारे पास, शिमला में आता है। कहाँ पर आता है नीरथ, तो ध्यान रखेंगे आप, नीरथ आता है हमारे पास कहाँ पे, शिमला में। पहला क्वेश्चन बन गया आपके पास। और शिमला में भी अगर एग्जैक्ट लोकेशन पूछ लेगा तो ध्यान रखना कौन सा वाला आ जाएगी, जगह कौन सी आ जाएगी, तो रामपुर आ जाएगी, ठीक है, जगह आ जाएगी रामपुर। इसके अलावा अगर हम सेकेंड चीज़ के बारे में बात करें, ये मंदिर कौन सी नदी के किनारे है, तो आप ध्यान देंगे कौन सी नदी के किनारे है, सतलुज नदी के किनारे है। सतलुज के भी कौन सी साइड में, लेफ्ट में है राइट में है, तो आपको याद रखना है लेफ्ट बैंक पे। मतलब अगर सतलुज इस तरीके से बह रही है तो सतलुज का मुंह ये हो गया, मतलब सोर्स ये हो गया। मैंने आपको क्लास में बताया हुआ है कि सोर्स क्या होता है, ट्रिब्यूटरीज क्या होती हैं, ठीक है। तो ये कौन सा हो गया उसका राइट साइड, तो ये कौन सा हो गया लेफ्ट। तो इस लेफ्ट साइड पे कौन सा मंदिर सिचुएटेड है, सन टेम्पल यहाँ पर सिचुएटेड है। आपको ध्यान रखना है कौन से स्टाइल से बना हुआ है ये टेम्पल, तो एक क्वेश्चन आपने याद रखना है कौन सा स्टाइल है, तो नगर स्टाइल है। कौन सा स्टाइल है, नगरा भी कह सकते हैं, नगारा भी कह सकते हैं, जो आपका दिल करे, नगर स्टाइल भी हम इसे यहाँ पर कह सकते हैं। किससे बना हुआ है, तो आप याद रखेंगे रेड सैंड स्टोन से बना हुआ है। किससे बना है यहाँ पे, रेड सैंड स्टोन से बना हुआ है, ये आपको यहाँ पर क्लियर रखना है। और अगला क्वेश्चन, सॉरी, इसी के साथ क्या कहते हैं, इसी को हम sun temple of Himachal Pradesh भी कह देते हैं। तो कहाँ पर आता है नीरथ, तो आपको याद रखना है रामपुर शिमला में आता है।
याद रखेंगे कौन से स्टाइल का टेंपल है ये, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, कौन से स्टाइल का है, तो नगर स्टाइल का आता है। किससे बना हुआ है, रेड सैंडस्टोन से बना हुआ है। और जब आप किसकी बात करते हैं, सतलुज की, तो सतलुज के कौन से साइड पर है ये, तो सतलुज के लेफ्ट साइड पर आपको ये देखने को मिलता है। ठीक है, एक और क्वेश्चन हो गया, अगला देख लेते हैं इसके बाद, और अगला देखते हैं क्या क्वेश्चन आता है हमारे पास। ठीक है, चलिए अगला आता है आपके पास, when was the Himachal Pradesh school education board establish. तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गया, वैसे तो फैक्चुअल क्वेश्चन है पर आपको याद ही करना पड़ेगा इसके बारे में। ठीक है, कि यहाँ पे क्या पूछा गया है, जो हिमाचल प्रदेश का स्कूल एजुकेशन बोर्ड है उसकी स्थापना कब की गई थी। तो आपका क्वेश्चन ऑप्शंस क्या क्या है यहाँ पे, 65, 1997, 1985, 1969। ऑप्शन पे ध्यान दीजिए क्या लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी। तो आप याद रखेंगे इसकी स्थापना की गई थी 1969 में, और कहाँ पर की गई थी, तो आपको ध्यान रखना है कहाँ पर की गई थी, शिमला में। कहाँ पर की गई थी, शिमला में इसकी स्थापना की गई थी। बट लेटर इसको शिफ्ट कर दिया गया था, तो जनवरी 1983 में इसे शिफ्ट कर दिया गया था। कहाँ पे, तो इसे शिफ्ट किया गया था धर्मशाला में। कहाँ पे शिफ्ट किया गया था, धर्मशाला में। ठीक है, चलिए तो ये थे कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि किसके थे, D.EL.ED वाला जो आपका एग्जाम हुआ था उसके साथ एसोसिएटेड थे। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे, और अगर आप थोड़ा बहुत भी ध्यान देंगे तो ये जितने भी क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं से आपके पास क्या हो रहे हैं, रिपीट होते जा रहे हैं। तो इस बात को तो पहले क्लियर रखिए कि ये सारे के सारे जो भी हैं आपके पास, ये क्या होते जा रहे हैं क्वेश्चन आपके पास रिपीट। अगर आप पिछली वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, तो आपको बाय डिफॉल्ट ये वाला क्लियर हो जाएगा कि क्वेश्चन क्या आ रहे हैं, मतलब क्वेश्चन किस तरीके से आ रहे हैं। चलिए, तो आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। कोई भी डाउट रहेगा आप कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं। Thank you, have a nice day.